Hi everyone, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सो व्यूअर्स, जैसे कि मैंने आपको अपनी फ़र्स्ट वीडियो में बताया था, हमारा लास्ट जो ट्रिप था वो था Mussoorie का, और हम चल रहे हैं Dehradun से Mussoorie, और हमारे साथ आप लोग इस वीडियो में बने रहिएगा। सो गाइस, यहाँ था एक बहुत बड़ा मंदिर, आप लोग देख सकते हैं ये मंदिर कितना ज़्यादा बड़ा है और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रश भी था। हमें काफ़ी टाइम लगा इस रश से निकलने के लिए। इस मंदिर में लोग बहुत दूर दूर से आते हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा रश है यहाँ पर, और गाड़ियाँ बाइक बहुत ज़्यादा थी। हम भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ रश में फंसे थे, पर हम थोड़ी देर बाद रश कम होने पर निकल गए थे। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ का व्यू, धूप बहुत तेज़ है, बहुत तेज़ धूप। और अभी हम जब गए थे तो हवा भी बिल्कुल नहीं थी, बट जैसे धूप जा रही थी, सूरज ढल रहा था, वैसे वैसे वेदर भी अच्छा हो रहा था। और इवनिंग का वेदर तो देखने लायक था, क्योंकि जैसे बारिश पड़ पड़ती है और जैसे आंधी आती है वैसे ही बिल्कुल सेम वही कंडीशंस वाला वेदर हो रहा था। और इतनी अच्छी ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। इवनिंग का व्यू देखने लायक था, काफ़ी ज़्यादा बहुत अच्छा वेदर हो गया था, ठंड लगने लगी थी। और आप लोग अभी तो धूप को देख के आइडिया लगा सकते हो कितनी तेज़ धूप थी, बट अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा, बहुत एंजॉय किया। और फ्रेंड्स हमारे साथ वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा, हमें अच्छा लगेगा आप लोग हमारे साथ इस वीडियो को एंजॉय करेंगे।
सो वीवर्स, आप लोग देख सकते हैं व्यू कितना प्यारा व्यू लग रहा है यहाँ से। ये सब पहाड़ पर इतने ज़्यादा ढाबे थे और रेस्टोरेंट थे, पर हमने इस रश की वजह से यहाँ हमने अपनी गाड़ी नहीं रोकी थी। काफ़ी आगे जाकर हमने स्टे लिया था और वहाँ की वीडियो मैं नहीं बना पाई। जैसे कि आप लोग पता है काफ़ी ज़्यादा वीडियोस मुझसे मिस हो गई हैं बनाने से, और फिर भी जो थोड़ी बहुत है वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और जितनी मुझसे इस वीडियो में कवर हो पाएंगी वीडियोस में उतनी ही इसमें मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और आगे की वीडियो जो भी होंगी वो मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगी। और बस आप लोगों का मुझे प्यार चाहिए इस वीडियो में और मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट कीजिए।
बहुत लंबी
वीवर्स, उम्मीद करती हूँ आप लोग हमारे साथ काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रहे होंगे। और यहाँ काफ़ी सारे जगह जगह टी स्ट्रॉ थे और हमने काफ़ी आगे जाकर किसी रेस्टोरेंट में हमने स्टे किया था। और आप लोग प्लीज़ हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा। आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा व्यू लग रहा है। वहाँ पर हिल्स स्टेशंस पर काफ़ी सारी कालीनें भी बिक रही थी, जो कि रनर थे, मैट थे। आप लोग देख सकते हैं ये वो हैं, वो रनर मैट जगह जगह बिकते हुए। और व्यू तो आप लोग देख ही रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है पहाड़ों का व्यू। वैसे तो फ्रेंड्स Dehradun से Mussoorie ज़्यादा दूरी पर नहीं है, पर हमें काफ़ी रश की वजह से थोड़ी हम लेट पहुँचे, थोड़ा लेट नहीं, हम बहुत लेट पहुँचे थे Mussoorie, क्योंकि रश इतना था, क्योंकि कि आप लोग जानते हैं इस टाइम तो वैसे भी सीज़न चल रहा है समर का, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा गाड़ियों का रश था, निकलने की भी थी बहुत ज़्यादा दिक्कत।
और।
उसके बाद में हम लोगों ने काफ़ी लेट पहुँचे थे, तो हमने फिर इंजॉय किया वहाँ पर थोड़ा सा स्टे करने के बाद में अपना थोड़ा सा खाया पिया और खाने पीने के बाद में फिर रिलैक्स करा। फिर हम चल दिए थे घूमने के लिए। शाम हो गई थी थोड़ी सी। सो वीवर्स, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी ये वीडियो बहुत बहुत पसंद आए और आप लोग मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोगों का प्यार ही हम लोगों को मोटिवेट करता है अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए। सो व्यूअर्स, ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको Mussoorie वाला रूम और व्यू जो भी कुछ है मेरे पास वो मैं आप लोगों को शेयर करूँगी। और थैंक यू।